नमस्कार दोस्तों, मैं संजय कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे चैनल PWS CLASSES पर। दोस्तों आज हम परसेंटेज की अपनी तीसरी वीडियो पे हैं और आज की इस वीडियो पे हम कुछ इम्पोर्टेंट टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों इन क्वेश्चंस में जो कंसेप्ट हम लोग यूज करेंगे उस कंसेप्ट को हम लोगों ने डिटेल में अपनी पुरानी वीडियो पे पढ़ा हुआ है, तो आप इसका जो part 1 और part 2 है उसे एक बार ज़रूर देखिए और उसके बाद आप इस वीडियो पे आइए। आपको ये क्वेश्चंस बहुत आसानी से और बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएंगे। तो शुरुआत करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। जैसा कि आप लोग इस क्वेश्चन में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको दिया हुआ है एक छात्र को किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 36% अंकों की ज़रूरत थी। यानी कि कोई एक स्टूडेंट है, उसे एग्ज़ाम में पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए, 36%। वह 140 अंक प्राप्त करता है तथा 40 अंकों से अनुत्तीर्ण यानी कि फेल हो जाता है, तो परीक्षा कुल कितने अंकों की थी। अब दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन का अगर हम डाटा लिखें तो जो पास होने का परसेंटेज है वो कितना है आपका, 36% में ये स्टूडेंट पास हो जाएगा। लेकिन आप लोगों को दिया गया है ये स्टूडेंट कितने नंबर लेकर के आया, 140 अंक प्राप्त करता है। यानी कि इसने जो मार्क्स, इसके जो नंबर आए वो 140 नंबर आए, लेकिन ये स्टूडेंट यहाँ पर को फेल हो गया। अब दोस्तों फेल कितने नंबर से हुआ, ये फेल हुआ है 40 नंबर से। अब अगर ये 40 नंबर से फेल हुआ तो अगर ये 40 नंबर और ज़्यादा ले आता तो पास हो जाता। यानी कि हम ये बोल सकते हैं जो पास होने के लिए नंबर चाहिए इसे, वो कितने चाहिए होंगे, 180 नंबर। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग अगर इस क्वेश्चन में गौर से देखें तो एक तो इसने दिया हुआ है पास होने के लिए जो परसेंटेज चाहिए, यानी कि 36% अगर ये स्टूडेंट लाएगा तो ये पास हो जाएगा। और दूसरा ये बोलता है इस स्टूडेंट को पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए, 180 नंबर, यानी कि 180 अगर ये नंबर लेके आया तो ये स्टूडेंट पास हो जाएगा। इसने एक चीज़ दो अलग-अलग तरीक़ों से हमको दी हुई है इसके पास होने के नंबर। परसेंटेज में कितने हैं 36 और अंकों में कितने हैं 180 नंबर। अब दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर हम ये बोल सकते हैं कि 36% मार्क्स का मतलब कितने नंबर हैं, 180 नंबर। तो दोस्तों जहाँ से हमने ये क्वेश्चन में पकड़ लिया वहाँ पर से क्वेश्चन सॉल्व करना बड़ा आसान हो जाएगा। अब यहाँ से हम कुछ भी निकाल सकते हैं जो ये पूछे।
अगर हम लोग जो कंसेप्ट यूज करने वाले हैं उसकी बात करें तो मैंने पिछली वीडियो पे आप लोगों को बताया था कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है। तो यहाँ पर जो परीक्षा होगी कुल जितने भी अंकों की होगी अपने आप में वो अंक कितने प्रतिशत होंगे, हंड्रेड प्रतिशत। यहाँ पर आपसे यही चीज़ पूछा गया है, तो आप लोगों को पता है छत्तीस प्रतिशत में एक सौ अस्सी नंबर आ रहे हैं, एक परसेंट में कितने नंबर आएंगे, एक सौ अस्सी बट्टे छत्तीस नीचे आ जाएगा। और ये परीक्षा जो भी है वो कितने परसेंट की होगी, हंड्रेड परसेंट की। हंड्रेड परसेंट निकालने के लिए इस तरफ सौ से गुणा करूँगा तो इस तरफ भी मुझे सौ से गुणा करना होगा, यानी कि one eighty upon thirty six into hundred. इसे सॉल्व करेंगे तो दोस्तों देखिए अट्ठारह से ये कटेगा आपका दस बार, अट्ठारह दूनी छत्तीस, दो से फिर ये कटेगा पाँच बार, पाँच गुणा सौ यानी कि पाँच सौ अंकों की टोटल परीक्षा होगी, यह आपका आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगले क्वेश्चन में जैसे आपको दिया हुआ है, कोई छात्र किसी परीक्षा में बीस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है तथा वह दस अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। एक दूसरे छात्र को बयालीस प्रतिशत अंक प्राप्त होते हैं जो कि उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम अंक से एक अधिक है। परीक्षा कुल कितने अंकों की है तथा उत्तीर्ण होने का प्रतिशत अंक ज्ञात कीजिए। दोस्तों इस क्वेश्चन को भी आप सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं, बस आपको यहाँ पर जो कंसेप्ट यूज हो रहा है वो अच्छे से क्लियर होना चाहिए। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम एक छोटा सा अगर ये कंसेप्ट देखें, मान लो कोई दो स्टूडेंट हैं, ये तीस परसेंट लाया और ये फेल हो गया, और इसी तरीके से एक दूसरा स्टूडेंट है, मान लिया ये फोर्टी थ्री परसेंट लाया और ये पासिंग परसेंट से कुछ ज़्यादा है, ये माना पास हो गया। तो आप इन दोनों के बीच जो परसेंटेज है उसका अगर अंतर आपसे पूछा जाएगा डिफरेंस, तो बड़ी आसानी से बता देंगे। ये थर्टी को फोर्टी थ्री से माइनस करेंगे तो इनके बीच में जो डिफरेंस है वो तेरह परसेंट का है। ये पास हुआ वाला जो स्टूडेंट है ये इससे तेरह परसेंट ज़्यादा लेके आया है। लेकिन अगर इसी चीज़ को हम बात करें अंकों में, अगर मान लो पास होने के लिए पचास नंबर चाहिए, ये किसी परीक्षा में पचास मार्क्स आपके पासिंग मार्क्स हैं। अब कोई स्टूडेंट अगर पैंतालीस नंबर लाता है तो ऑब्वियस सी बात है फेल हो गया। लेकिन ये फेल कितने अंकों से हुआ, यहाँ पर कोई ये पाँच अंकों से फेल हुआ है, इसके पासिंग मार्क्स से पाँच नंबर कम है। अगर मैं किसी दूसरे स्टूडेंट की बात करूं, ये अगर मान लिया साठ नंबर लेकर के आया तो ये पास हो जाएगा।
और ये पास कितने ज़्यादा नंबरों से हुआ है, पचास नंबर पास होने के लिए चाहिए थे, साठ ही नंबर लाया तो ये दस नंबरों से आ, ये पासिंग नंबरों से दस नंबर ज़्यादा लेकर के आया है। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं इसके और इसके जो नंबर हैं उनके बीच जो डिफरेंस है उसका, तो दोस्तों आप या तो इसको माइनस करके निकाल लीजिए, साठ ही नंबर ये लाया, पैंतालीस नंबर ये लाया, तो इनके बीच में कितने डिजिट नंबरों का अंतर है, पंद्रह नंबरों का। या फिर अगर आपको ये चीज़ दी हुई है, ये पाँच नंबर से फेल हुआ और ये पासिंग नंबर से दस नंबर ज़्यादा लाया, तभी भी आप इनके बीच का डिफरेंस निकाल सकते हैं, जितने नंबर से फेल हुआ वो प्लस ये जितने नंबर ज़्यादा लाया वो, अगर आप जोड़ते हैं तो भी ये पाँच और दस आपका कितना आएगा, पंद्रह आएगा। बस इस कंसेप्ट को अगर आप लोग समझ गए तो इस क्वेश्चन को बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को दिया हुआ है, पहला विद्यार्थी बीस प्रतिशत अंक लाया और दस नंबरों से फेल हो गया। दूसरा विद्यार्थी बयालीस प्रतिशत अंक लाया और जितने नंबर इसे पास होने के लिए चाहिए थे उससे एक नंबर ज़्यादा लेकर के आया है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम परसेंटेज में देखें तो दूसरा वाला पहले वाले से कितना ज़्यादा परसेंट लाया है, सीधे सीधे माइनस करके आ जाएगा इनके बीच का अंतर। तो दूसरा वाला जो है बयालीस परसेंट लाया, पहला वाला बीस परसेंट लाया, तो इनके बीच जो अंतर आएगा वो कितना आएगा आपका बाईस परसेंट का। यानी कि दूसरा वाला विद्यार्थी पहले वाले विद्यार्थी से बाईस परसेंट नंबर ज़्यादा लाया है। और इसी चीज़ को अगर हम नंबरों में देखें तो ये दस नंबर से फेल हुआ और ये वाला एक नंबर ज़्यादा लेकर के आया है, तो इनके बीच जो नंबरों का अंतर होगा वो आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं। अगर मैं बात करूं पास होने के लिए जो भी इनको नंबर चाहिए होंगे, तो जो पहला वाला विद्यार्थी है अगर ये दस नंबर और लाएगा तब जाके पास होगा। फिर इसके बराबर आने के लिए इसने एक और नंबर लेकर के आना पड़ेगा, यानी कि टोटल ग्यारह नंबर जब ये एक्स्ट्रा लाएगा तब जाके इसके बराबर पहुंचेगा। यानी कि इनके बीच जो नंबरों में अंतर है वो कितने नंबरों का है, ग्यारह नंबर का। अगर मैं अंतर देखूं किसमें, नंबर में, तो दोस्तों नंबर में कितने का है, ग्यारह नंबरों का अंतर है। तो इसने एक बात हमें दो अलग-अलग तरीकों से दी हुई है। यहाँ पर तो एक ये परसेंटेज में बोलता है कि ये बाईस परसेंट ज़्यादा लाया, दूसरा नंबरों में बोलता है ग्यारह नंबर ज़्यादा लाया। तो अब ये क्वेश्चन बड़ा आसान हो जाता है। यहाँ पर बाईस परसेंट मतलब कितना हो जाएगा, ग्यारह नंबर। अब हम बड़ी आसानी से कुछ भी इसमें कैलकुलेट कर सकते हैं। इस क्वेश्चन के हिसाब से बाईस परसेंट नंबरों में कितने नंबर आ रहे हैं, ग्यारह नंबर। तो दोस्तों एक परसेंट में कितने आ जाएंगे, ग्यारह बट्टे बाईस नंबर। यहाँ पर आप लोगों से दो चीज़ें पूछी हुई हैं। पहली चीज़, परीक्षा कितने अंकों की थी? तो परीक्षा जितने भी अंकों की होगी अपने आप में वो हमेशा पूरी होगी, यानी कि हंड्रेड परसेंट। अब दोस्तों हंड्रेड परसेंट निकालने के लिए इस तरफ सौ से गुणा करेंगे तो इस तरफ भी मुझे सौ से गुणा करना पड़ेगा, ग्यारह बट्टे बाईस गुणा सौ। दोस्तों ये तो कट के आ जाएगा एक बट्टे दो और दो से फिर ये कटेगा पचास बार, यानी कि कुल कितने अंकों की परीक्षा थी? पचास अंकों की। एक आंसर आपका ये हो गया। दोस्तों आगे इसने ये पूछा है कि यहाँ पर को पास होने का जो प्रतिशत अंक है वो ज्ञात कीजिए। तो इसे आप दो तरीके से निकाल सकते हैं। पहला, आप ये टोटल मार्क्स आपको पता चल गए तो इन कंडीशनों में आप रखकर इनके पास होने के मार्क्स निकाल सकते हैं। दोनों तरीके से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं और मैं इसका शॉर्ट ट्रिक भी आप लोगों को बताऊंगा। अब देखिए, अगर आपको ये दिया गया है कि परीक्षा कुल पचास अंकों की है, टोटल पचास नंबर की है, अगर मैं इस कंडीशन को ले लूँ तो ये वाला स्टूडेंट बीस नंबर तो लेकर के आया, पास कितने में हो गए? इसने पास होने के लिए चाहिए बीस परसेंट तो लेकर आया, लेकिन पास होने में कितने नंबर और चाहिए थे इसे? दस नंबर और चाहिए थे। अब दोस्तों पचास का बीस परसेंट आप निकाल लीजिए, बीस परसेंट का मतलब क्या हुआ, बीस बट्टे सौ, कितने में से लाया था ये? पचास में से। प्लस अगर आप दस करेंगे तो ये सॉल्व करके आपका ये दो बार कटेगा, दो से ये दस बार कटेगा, दस और दस, बीस नंबर में यहाँ पर को पास होंगे। और पचास में से अगर बीस नंबर में पास होंगे तो पास होने का प्रतिशत अंक हमको ज्ञात करना है। प्रतिशत की फर्स्ट वीडियो पे हम लोगों ने ये चीज़ पढ़ा हुआ है। तो पास होने के लिए जो प्रतिशत अंक चाहिए, इसमें आपको देखना पड़ेगा कितने नंबरों में पास हो रहे हैं, बीस कितने में से, पचास में से गुणा सौ कर दें तो दोस्तों यहाँ पर आपको पता चल जाएगा बीस दूनी चालीस प्रतिशत में पास होंगे। तो जो पास होने का प्रतिशत अंक है वो कितना होगा, चालीस प्रतिशत। अब ये तरीका थोड़ा सा लंबा हो जाएगा एग्जाम के दौरान जब आप इसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि इसमें अगर आपको एक छोटा सा कंसेप्ट यहाँ पर पता चल जाए तो आप बड़ी आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर पास होने का प्रतिशत अंक निकालने के लिए कितने परसेंट में पास होंगे ये निकालने के लिए हमें टोटल मार्क्स की भी ज़रूरत नहीं है। अगर हम हम ये पता कर लें कि एक परसेंट मतलब कितना है, एक परसेंट मतलब आधा नंबर। अगर नंबरों में बात करें तो एक परसेंट कब आएगी, जब आधा नंबर आएगा। अब दोस्तों अगर आप इस कंडीशन को ले लेते हैं तो यहाँ पर को ये वाला स्टूडेंट 42 परसेंट लेकर के आया था, और ये कितने नंबर ज़्यादा लाया था? एक नंबर ज़्यादा लाया था, यानी कि पास ये कब होता? इस 42 परसेंट में से इसका ये एक नंबर कम होगा तो एग्जैक्ट ये पास होगा। अब देखिए दोस्तों, आधे नंबर में एक परसेंट बनेगी तो एक नंबर में कितनी परसेंट बनेगी? ऑब्वियस सी बात है दो परसेंट। आधे नंबर में एक परसेंट बन रही है तो आप इसे टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आ जाएगा, इस तरफ टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आ जाएगा, यानी कि एक नंबर में कितनी परसेंट बनेगी? दो परसेंट। अगर दो परसेंट कम होगी तो एग्जैक्ट पास होगा, यानी कि चालीस प्रतिशत में एग्जैक्ट ये लोग पास होंगे। आप इसे इस कंडीशन से भी निकाल सकते हैं, एक बार देखते हैं इस कंडीशन से ये कैसे निकालेंगे। देखिए ये वाला स्टूडेंट अगर पास होने का प्रतिशत इसका निकालें तो बीस परसेंट तो ये लेकर के आया है, और इसे कितने नंबरों की ज़रूरत और है? दस नंबरों की ज़रूरत और है। दस नंबर में कितना परसेंट आएगा? अब आप खुद देखिए, आधे नंबर में एक परसेंट आ रहा है। आप इसे ऐसे समझ सकते हैं, आधा नंबर, आधे नंबर में एक परसेंट बनता है तो आपको दस नंबर का बताना है। दस नंबर बनाने के लिए, यहाँ दस बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? आप इसे अगर सॉल्व करते हैं, ये दो इस साइड तरफ ले जाएंगे तो एक नंबर में आपकी ये दो इस तरफ जाके दो परसेंट बनेगा। आपको चाहिए दस नंबर में कितनी परसेंट आएगी। दस नंबर निकालने के लिए दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो दस नंबर में बीस परसेंट बनेगी। तो ये एग्जैक्ट पास कब होता? बीस परसेंट तो ये लेके आया और दस नंबर यानी कि बीस परसेंट और अगर ये लेकर के आता तो ये एग्जैक्ट पास होता, यानी कि पासिंग जो परसेंटेज है वो कितना है? चालीस परसेंट। तो दोस्तों एक इसी तरीके के क्वेश्चन और देखते हैं और उसे जल्दी करने की कोशिश करेंगे। इसे हमने हर तरीके से समझ लिया है, तो आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। जैसा कि इस क्वेश्चन में आप लोगों को दिया हुआ है, एक विद्यार्थी जिसे परीक्षा में बीस प्रतिशत अंक मिले तीस अंकों से फेल हो जाता है। बीस परसेंट लेके आया लेकिन ये फेल हो गया, कितने नंबर से? तीस नंबर से। किंतु दूसरा विद्यार्थी जिसे बत्तीस प्रतिशत अंक मिले न्यूनतम उत्तीर्णांक से बयालीस अंक अधिक प्राप्त करता है। और यहाँ पर एक दूसरा स्टूडेंट है जिसके थर्टी टू परसेंट मार्क्स आए परसेंटेज में, और ये पासिंग मार्क्स से कितने ज़्यादा लेकर के आया? फोर्टी टू मार्क्स ज़्यादा लेके आया। यहाँ पर सीधे हमसे पूछा है उत्तीर्ण होने का प्रतिशत अंक कितना है, यानी कि ये लोग कितने परसेंट नंबरों में पास होंगे। अब दोस्तों सीधे हम लोग इस क्वेश्चन पे आते हैं, तो हम अपने कंसेप्ट की अगर बात करें तो पहला वाला बीस परसेंट लाया, दूसरा वाला बत्तीस परसेंट लाया, तो इनके अंकों के बीच प्रतिशत में कितना अंतर है? ये बत्तीस परसेंट लेकर के आया और ये बीस परसेंट लेकर के आया, तो शायद यहाँ पर को बारह परसेंट अंकों का अंतर है।
और दूसरी कंडीशन में अगर हम देखें तो ये फेल हो गया तीस नंबर से और ये पासिंग मार्क्स से बयालीस मार्क्स से ज़्यादा लेकर के आया है। तो अगर हम बोलें कि इसे पास होने के लिए, अगर हम एग्जैक्ट पास होने की बात करें तो पहले तीस नंबर अगर ये लाता तो ये पास होता, फिर और बयालीस नंबर अगर ये लेकर के आता तब इसके बराबर पहुंचता। तो इनके बीच नंबरों का जो अंतर आएगा वो कितना आएगा, तीस और बयालीस के सम के बराबर। ऐसा हम लोगों ने पहले क्वेश्चनों में भी देख लिया है। और अगर हम अंकों में बात करें तो इनके बीच नंबरों के बीच जो अंतर है वो कितने का है, तीस प्लस बयालीस। कभी भी आपको ये दिया हो कि एक फेल हो रहा है इतने नंबरों से और दूसरा वाला इतने अंक अधिक प्राप्त करता है, तो आप उनको जोड़ दीजिए, उनके अंकों के बीच अंतर आ जाएगा। ये कितना आ जाएगा आपका, बहत्तर अंकों का। अब दोस्तों इसने एक ही बात हमसे दो अलग-अलग तरीकों से बोली है। पहली बात ये बोली कि दूसरा वाला पहले वाले से कितने परसेंट ज़्यादा लाया, बारह परसेंट, और दूसरा इसने बोला है कि कितने नंबर ज़्यादा लाया, बहत्तर नंबर। तो यहाँ पर को कंडीशन कुछ ऐसी बनती है, इस क्वेश्चन के अंदर बारह परसेंट में कितने नंबर आ रहे हैं, बहत्तर। और ये क्वेश्चन तो और भी आसान हो गया, एक परसेंट में कितने नंबर आ जाएंगे, बहत्तर बट्टे बारह, यानी कि छः अंक। कितने अंकों का एक परसेंट यहाँ पर बन रहा है, छः अंकों का। अगर दोस्तों इसने पूछा होता कि परीक्षा कुल कितने अंकों की थी तो हम सौ से गुणा करते, सौ से गुणा करने पे कितना आ जाता, छः सौ अंक। लेकिन अभी इसने हमसे ये पूछा है कि पास होने के प्रतिशत अंक ज्ञात कीजिए, कितने प्रतिशत में पास होंगे। अब दोस्तों डायरेक्ट हम लोग इस चीज़ को सॉल्व कर सकते हैं, किसी भी एक कंडीशन को ले लेते हैं। पहली कंडीशन मान लो पकड़, अगर हम लोग पकड़ के चलें तो पहली कंडीशन में ये छात्र बीस परसेंट अंक लाया, इतने तो लेकर के आया, कितने नंबर और इसे चाहिए थे ताकि ये पास हो जाता, तीस नंबर और चाहिए थे। अगर हम नंबरों में लिखें तो ये तीस नंबर और चाहिए, इसको तो हम जोड़ नहीं सकते हैं क्योंकि ये परसेंट में है और ये अंकों में है। हम इन तीस नंबरों का कितना परसेंट बनता है ये ज़रूर निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें पता है छः अंक में एक परसेंट है। तो दोस्तों देखिए छः नंबर में एक परसेंट बन रहा है तो एक नंबर में कितना परसेंट बनेगा, वन अपॉन सिक्स परसेंट। और यहाँ पर कितने नंबर और एक्स्ट्रा चाहिए इसको, तीस नंबर, तो तीस से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, one upon six into thirty. ये कैलकुलेशन आप प्रैक्टिस करके और फास्ट कर सकते हैं। सिक्स फाइव जा थर्टी, यानी कि पाँच परसेंट बनेगी कितने नंबरों की? तीस नंबरों की। तो दोस्तों बड़ा आसान हो गया ये क्वेश्चन। बीस परसेंट तो ये लेके आया, तीस नंबर या फिर यूँ कहें पाँच परसेंट और लेकर के आता तो ये पास हो जाता। यानी कि पास होने के लिए जो परसेंटेज में अंक चाहिए वो कितने चाहिए? ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये आपका आंसर हो गया। इसी क्वेश्चन को अगर आप दूसरे वाले से देखते तो भी आप बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते थे। जैसे 42 नंबर में कितनी परसेंट होंगी, आप सिक्स से डिवाइड कर लीजिए, सिक्स सेवन या फोर्टी टू, सात परसेंट। ये बत्तीस परसेंट लाया, थर्टी टू परसेंट लेकर के आया और बयालीस नंबर ज़्यादा है पास होने से, या फिर यूँ कहें सात परसेंट ज़्यादा है। अगर इसके सात परसेंट कम कर दें तो एग्जैक्ट हमें क्या पता चल जाएगा पास कितने में होंगे। यहाँ से भी आप माइनस करके देखिए ये कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट ही आएगा। तो ये आपका आंसर होगा। अगर अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर हमें दिया हुआ है एक संख्या के तिरसठ परसेंट और उसी संख्या के पैंतालीस परसेंट के बीच तीन सौ बयालीस का अंतर है, उस संख्या का अठहत्तर परसेंट कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को दिया हुआ है किसी एक नंबर के तिरसठ परसेंट और पैंतालीस परसेंट के बीच अंतर, अगर हम उस नंबर का 63 परसेंट निकालें फिर उसी नंबर का 45 परसेंट निकालें तो वो माइनस करने के बाद कितना आता है 342। हमसे यहाँ पर उस नंबर का 78 परसेंट पूछा गया है। दोस्तों इस क्वेश्चन में भी बड़ा आसान हो जाएगा, हमें नंबर निकालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर तिरसठ परसेंट और पैंतालीस परसेंट का अंतर यानी कि डिफरेंस वो कैसे निकलेगा, माइनस करके। ये कितना दिया हुआ है संख्या में तीन सौ बयालीस। अगर हम इसे परसेंटेज में निकालें तो तिरसठ और पैंतालीस का अंतर कितना आएगा दोस्तों, अट्ठारह परसेंट। इनको माइनस करके अट्ठारह आएगा और ये हमको संख्या में कितना दिया हुआ है तीन सौ बयालीस। तो बड़ा आसान हो गया इस क्वेश्चन के दौरान। अट्ठारह परसेंट मतलब कितना है तीन सौ बयालीस। तो दोस्तों यहाँ से हम एक परसेंट की वैल्यू निकाल सकते हैं। एक परसेंट कितना हो जाएगा three forty two upon eighteen. अगर दोस्तों यहाँ पर संख्या पूछी गई होती तो संख्या अपने आप में कितनी होती, हंड्रेड परसेंट। हम दोनों तरफ हंड्रेड से गुणा कर देते, लेकिन हमसे संख्या ना पूछ के उस संख्या का अठहत्तर परसेंट पूछा गया है, सेवेंटी एट परसेंट। तो अभी हम वन परसेंट से सीधे सेवेंटी एट परसेंट निकाल सकते हैं दोनों तरफ क्या करके, सेवेंटी एट से मल्टीप्लाई करके। तो इस तरफ सेवेंटी एट से मल्टीप्लाई करूंगा तो सेवेंटी एट परसेंट आ जाएगा उस संख्या का, और इस तरफ कितना आ जाएगा three four two upon eighteen into seventy eight. तो दोस्तों अगर इसे सॉल्व करें तो ये कितना बनेगा आपका, इसे थ्री से कैंसिल कर लीजिए, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, और ये सिक्स से कैंसिल होगा, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन। अगर हंड्रेड एंड फोर्टीन को थर्टीन से मल्टीप्लाई करें तो ये आपका बन जाएगा थर्टीन फोर जा फाइव एट वन फोर एट टू, ये आपका आंसर हो जाएगा। सेम पिछले क्वेश्चन की तरह अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर दिया है किसी संख्या का 40 परसेंट और उसी संख्या के 28 परसेंट के बीच का अंतर 198 है, तो उस संख्या का चौंसठ परसेंट यानी कि 64 परसेंट कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर भी ये क्वेश्चन बड़ा आसान हो जाता है। आप देखिए कोई संख्या है, हमें इस संख्या से अभी कोई मतलब नहीं है, इस संख्या का 40 परसेंट और 28 परसेंट का अंतर यानी कि डिफरेंस हमको कितना दिया है 198। अगर दोस्तों मैं इसका परसेंटेज में डिफरेंस निकालूं तो ये कितना आ जाएगा आप लोगों का बारह परसेंट और संख्या में ये हमको दिया हुआ है 198। अब यहाँ पर भी हमको संख्या ना पूछ के इसने संख्या का चौंसठ परसेंट कितना होगा ये पूछा पूछा हुआ है। अब दोस्तों अगर संख्या पूछी होती तो हम लोग हंड्रेड परसेंट निकालते, लेकिन अभी हमको सिक्सटी फोर परसेंट निकालना है तो वन परसेंट मतलब कितना आ जाएगा वन नाइन एट अपॉन बारह, ये अपॉन में आ जाएगा। और अगर आपसे संख्या पूछता तो क्या करते, दोनों तरफ हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते, लेकिन अभी इसने संख्या का चौंसठ परसेंट पूछा है तो हम क्या करेंगे one ninety eight upon twelve दोनों तरफ चौंसठ से हम लोगों ने मल्टीप्लाई किया। इसे कैंसिल करें तो सिक्स से ये टू बार कटेगा, सिक्स थ्री जा एट्टीन, सिक्स थ्री जा एट्टीन और टू से ये कट जाएगा आपका थर्टी टू बार। अगर आप thirty three into thirty two करेंगे तो दोस्तों इसके लिए हम लोगों ने एक मल्टीप्लीकेशन पे वीडियो बनाई हुई है, उसे आप ज़रूर देखिएगा। ये कितना बनेगा आपका टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स और नाइन, फिफ्टीन का फाइव कैरी वन, थ्री थ्री जा nine, ten, one zero five six, ये हमारा आंसर हो जाएगा। आप मल्टीप्लिकेशन की शॉर्ट ट्रिक सीखने के लिए हमारी मल्टीप्लिकेशन पे जो वीडियो बनी है एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। दोस्तों जैसा कि इस क्वेश्चन में आप लोगों को दिया हुआ है, किसी चुनाव में दो उम्मीदवार थे, जिस उम्मीदवार को 62 परसेंट वोट प्राप्त हुए उस उम्मीदवार ने दूसरे उम्मीदवार को 144 वोट से पराजित कर दिया, तो कुल वोटों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर कुल वोट जितने भी होंगे अपने आप में वो कितने होंगे, 100 परसेंट। अब यहाँ पर कोई भी वोट कैंसिल नहीं हुआ है, इसने कोई भी ऐसा डेटा क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है। यहाँ पर टोटल वोटों में से एक कैंडिडेट जो जीता वो 62 परसेंट वोट लेकर के आया। ऑब्वियस सी बात है अगर 50 परसेंट से ऊपर वोट आ गए तो ये कैंडिडेट जीतेगा, और दूसरा जो कैंडिडेट है जो हारा होगा वो कितने वोट लेके आया होगा। अगर 100 परसेंट वोट में से 62 परसेंट ये लेके आया तो बचे हुए कितने होंगे, बचे हुए निकालने के लिए 100 में से 62 को माइनस करेंगे, अगर 100 में से बासठ को घटाएंगे तो बचा कितना, 38 परसेंट वोट ये हारा हुआ कैंडिडेट लेकर के आया होगा। अब यहाँ पर कोई इसने हमें आगे दिया हुआ है जो कैंडिडेट जीता उसने इस कैंडिडेट को कितने वोट से हराया, 144 वोटों से हराया। तो दोस्तों ये 144 है क्या?
जीते हुए और हारे हुए कैंडिडेट के वोटों का अंतर, यानी कि जीता हुआ कैंडिडेट इतने वोट ज़्यादा लेकर के आया। अब दोस्तों हमें परसेंटेज में भी मालूम है कि ये बासठ परसेंट वोट लाया, ये अड़तीस परसेंट वोट लाया। अगर इनके वोटों के बीच अंतर निकालें हम परसेंटेज में तो ये कितना आ जाएगा? नंबर में तो इसने 144 दिया हुआ है, अगर परसेंटेज में निकालें तो 62 में से अगर आप 38 माइनस करेंगे तो ये बनेगा 24 परसेंट। इनके वोटों में कितने परसेंट का अंतर है? 24 परसेंट का। और संख्या में कितने वोटों का अंतर है? 144 वोटों का। तो दोस्तों बड़ा आसान हो गया। अब हमें इस क्वेश्चन में पता चल चुका है कि 24 परसेंट में कितने वोट आ रहे हैं, 144 वोट। अब इसने पूछा हुआ है कुल वोटों की संख्या। अगर कुल वोटों की संख्या है तो एक परसेंट का मतलब हम लोग यहाँ से निकालेंगे तो ये कितना बनेगा, एक सौ चौवालीस बट्टे में आ जाएगा 24, इतने वोट। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हमसे कुछ भी पूछे, अगर इसने अभी हमसे कुल वोट पूछा है तो हम इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि हमने एक परसेंट का मतलब निकाला है। अगर ये जीते हुए कैंडिडेट के वोट पूछता तो कितने से गुणा करते, दोनों तरफ बासठ से। इसी तरीके से अगर ये हारे हुए कैंडिडेट के वोट पूछता तो तब कितने से गुणा करते, दोनों तरफ अड़तीस से। अभी हमको निकालने हैं कुल वोट, यानी कि हंड्रेड परसेंट होंगे कुल वोट, तो ये कितने आ जाएंगे, एक सौ चौवालीस बट्टे चौबीस गुणा सौ। अब दोस्तों ये अगर आप बारह से काटेंगे तो ये बारह दफ़े कटेगा और ये दो बार कटेगा, फिर दो से एक बार कटेगा आपका छः बार, छः गुणा सौ कितना आ जाएगा छः सौ, यानी कि यहाँ पर को कुल कितने वोट पड़े थे, छः सौ वोट। सेम इसी तरीके से बात, इसी तरीके से अगर बात करें अगले क्वेश्चन की, तो इस क्वेश्चन पे हमको दिया हुआ है किसी चुनाव में दो उम्मीदवार थे, जिस उम्मीदवार को साठ प्रतिशत वोट प्राप्त हुए वह 5250 वोट से जीत गया, हारने वाले उम्मीदवार को कितने वोट प्राप्त हुए। दोस्तों अब यहाँ पर को देखिए, टोटल जो भी वोट होंगे वो कितने होंगे अपने आप में, हंड्रेड परसेंट। अब जो कैंडिडेट जीता वो सिक्सटी परसेंट वोट लेकर के आया है, सिक्सटी परसेंट वोट लाया तो ये जीता, और बचा हुआ जो दूसरा कैंडिडेट है ये कितने परसेंट वोट लाया होगा, चालीस परसेंट वोट, और ये कैंडिडेट हार गया। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर देखिए कितना आसान दिया हुआ है, वो कैंडिडेट जीता वो हारे हुए कैंडिडेट से कितने वोट ज़्यादा लेकर के आया, पाँच हज़ार दो सौ पचास वोट। दोस्तों ये क्वेश्चन बड़ा आसान हो गया है, आप लोगों से पूछा गया है यहाँ पर को जो कैंडिडेट हारा उसके वोट निकालिए, और ये जो 5250 वोट हैं ये है क्या, इन दोनों के वोटों के बीच अंतर।
जीता जो कैंडिडेट उसने इसे कितने वोटों से हराया? 5250 वोटों से। इसका मतलब ये 5250 वोट ज़्यादा लेकर के आया होगा। और इनके वोटों का अंतर अगर परसेंटेज में देखें तो कितने हैं? 20 परसेंट और नंबरों में देखें तो 5250। अभी की कंडीशन में तो ये बहुत आसान बन गया दोस्तों। आपको 20 परसेंट से 40 परसेंट बनाना है तो दोनों तरफ़ दो से गुणा कर दीजिए। आपने ये बताना है कि जो कैंडिडेट हारा वो कितने वोट लेके आया है, वो 40 परसेंट वोट लेके आया है। यहाँ अगर आप दो से गुणा करेंगे तो 40 बन जाएगा और यहाँ अगर आप दो से गुणा करेंगे, अब देखिए इसमें दो से गुणा करना कितना आसान है, पाँच हज़ार का दुगना दस हज़ार, ढाई सौ का दुगना पाँच सौ, तो चालीस परसेंट में कितना आएगा? दस हज़ार पाँच सौ। यानी कि जो कैंडिडेट हारा उसके वोट कितने थे? दस हज़ार पाँच सौ वोट। अगर आप इसे पूरी तरह इस तरह सॉल्व करना चाहें तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। एक परसेंट में कितना आएगा? पाँच हज़ार दो सौ पचास बट्टे बीस। ये कैंडिडेट के कितने वोट हैं जो हारा? चालीस परसेंट। तो आप दोनों तरफ़ चालीस से गुणा करिए, पाँच हज़ार दो सौ पचास बट्टे बीस गुणा चालीस करेंगे, ये बीस से दो बार कटेगा और ये हल करके कितना आ जाएगा? दस हज़ार पाँच सौ वोट। ये आपका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि कैसे हम लोगों ने एक बेसिक से कंसेप्ट की हेल्प से यहाँ पर को इन क्वेश्चंस को सॉल्व किया। अगर आप लोग इन कंसेप्ट को अच्छे से प्रैक्टिस करें और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस बनाने की कोशिश करेंगे तो आप बहुत कम टाइम पे एग्ज़ाम में इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएँगे। और ये वो क्वेश्चंस थे जो एग्ज़ाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं। तो दोस्तों आप लोग प्रैक्टिस कीजिए परसेंटेज। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो पे कुछ नए कंसेप्ट और नए क्वेश्चंस के साथ में।